Good evening students, YouTube channel IndiaOldDays में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में पढ़ेंगे दक्षिण भारत में महापाषाण काल। ठीक है, तो देखिएगा फ्रेंड्स, जो प्रागैतिहासिक काल है जिसके बारे में हम पढ़ चुके हैं, तो जो प्रागैतिहासिक काल है इसका अर्थ क्या होता है? जब मानव मतलब प्रागैतिहासिक काल में क्या था कि मनुष्य का अस्तित्व तो था, लेकिन लिखाई का आविष्कार न होने से प्रागैतिहासिक काल में कोई लिखित साक्ष्य नहीं मिले हैं और मनुष्य व पत्थर के उपकरणों का ही प्रयोग करते थे। ठीक है, और जो प्रागैतिहासिक काल है इसको तीन भागों में बांटा गया है। वो कौन कौन से हैं? पाषाण काल, कांस्य युग और लोहा युग। ठीक है, तो पाषाण काल का मतलब पत्थर, जिस समय में पत्थरों का प्रयोग होता था। कांस्य युग जिसमें कांस्य का प्रयोग होता था। लोहे लोहा युग जिसमें लोहे का प्रयोग होने होना प्रारंभ हो गया था। तो हमें पढ़ना है अभी पाषाण काल। तो पाषाण काल है, इसको भी तीन भागों में बांटा गया है, पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल और नवपाषाण काल। ठीक है, तो जो नवपाषाण काल है इसके बाद दक्षिण भारत में महापाषाण काल आता है। तो हमने उत्तरी भारत में जो भी प्रागैतिहासिक काल है उसको पूरा पढ़ लिया है। आप पहले वाले वीडियोज़ को अच्छे से देखिएगा, आपको एग्जाम में बहुत हेल्प मिलेगी। ठीक है, और यदि आप लोगों ने हमारे YouTube channel IndiaOldDays को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, और यदि कोई भी सुझाव आप लोगों के पास है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। ठीक है, तो चलिए पढ़ते हैं दक्षिण भारत में महापाषाण काल। तो नवपाषाणकालीन संस्कृति के बाद सुदूर दक्षिण के इतिहास में जिस संस्कृति का प्रारंभ हुआ उसे महापाषाण युगीन संस्कृति कहा जाता है। इस संस्कृति के लोग अपने मृतकों के अवशेषों को सुरक्षित रखने के लिए बड़े-बड़े पत्थरों का प्रयोग करते थे। ठीक है, तो मतलब कि जो दक्षिण भारत का जो महापाषाण काल है उसको महापाषाण काल क्यों कहा जाता है? तो जो लोग हैं वो जो व्यक्ति जो खत्म हो जाता, जो मृतक होता था, उसको कब्र में उसको ढक के और बड़े-बड़े पत्थरों से ढकते थे, इसी कारण इसे महापाषाण काल भी कहा जाता है। ठीक है, और जो कब्र होती थी उनके साथ अस्थि पंजर भी मिले हैं। अस्थि पंजरों के साथ साथ मृत भांड, लोहे की वस्तुएं, आभूषण भी मिले हैं। तो इनसे पता चलता है कि ये लोग पुनर्जन्म में विश्वास करते थे। ठीक है, आप देखिएगा जो बड़े-बड़े जो कब्र हैं इनके निर्माता प्रायः प्राग साक्षर लोग थे। इन रचनाओं के उद्देश्य अथवा उनके उपयोग के विषय में निश्चित रूप से कुछ भी कह सकना कठिन है। गार्डन चाइल्ड का अनुमान है कि महापाषाण किसी अंधविश्वास संबंधी अनुष्ठानिक अथवा धार्मिक उद्देश्य से बनाए जाते थे।
तो दक्षिण के आंध्र, कर्नाटक, तमिलनाडु, केरल के विभिन्न पुरास्थलों जैसे ब्रह्मगिरी, मास्की, पुदुकोटे, चिंगलपुत, सानूर आदि से वृहत पाषाणिक समाधियों के अवशेष मिले हैं। इनकी कुछ सामान्य विशेषताएं भी हैं। प्राय सभी महापाषाणों का निर्माण ऊंची पहाड़ी स्थलों पर किया गया है तथा इनके नीचे एक या अधिक तालाब भी पाए गए हैं। इसका कारण संभवतः निर्माण सामग्रियों की सुलभता एवं कृषि के लिए सिंचाई की सुविधा रहा होगा। इससे यह भी सूचित होता है कि महापाषाण रहने की बस्ती के समीप ही बनाए जाते थे। इन स्मारकों के निर्माता कृषि कर्म से भली भांति परिचित थे तथा इनके द्वारा उत्पादित प्रमुख अनाज चावल, जौ, चना और रागी आदि थे। वे लोहे का उपयोग भी जानते थे। तो जो दक्षिण में महापाषाण काल के जो लोग हैं वो लोहे का उपयोग भी जानते थे। समाधियों की खुदाई में विविध प्रकार के लोहा उपकरण जैसे तलवार, कटारें, त्रिशूल, चिपटी, कुल्हाड़ियाँ, फावड़े, छेनी, बसूली, हंसिया, चाकू, भाले आदि मिले हैं। सभी समाधियों में एक विशिष्ट प्रकार के मृदभांड जो काले और लाल प्राप्त होते हैं, ये चाक पर बनाए गए हैं तथा इनके ऊपर पॉलिश भी मिलती है। इन्हें उल्टे मुँह आग पर पकाया जाता था। इनका भीतरी तथा मुँह के पास वाला भाग काला हो गया है जबकि शेष लाल है। प्रमुख बर्तन घड़े, मटके, कटोरे, थाली आदि हैं। मिट्टी के अलावा तांबे तथा कांसे के बर्तनों का उपयोग भी ये लोग जानते थे। प्राय सभी समाधियों से आंशिक समाधिकरण के उदाहरण भी मिलते हैं। शवों के शवों को जंगली जानवरों के खाने के लिए छोड़ दिया जाता था। उसके बाद बची हुई अस्थियों को ही चुनकर समाधिस्थ करने की प्रथा थी। विद्वानों ने इस संस्कृति का काल ईसा पूर्व एक हजार से लेकर पहली शताब्दी ईस्वी तक निर्धारित किया है। तो देखिए स्टूडेंट्स, ये एक छोटा सा वीडियो था जो एग्जाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है और हमारा वीडियो अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। बने रहें YouTube channel IndiaOldDays पे।